Goal achievers YouTube channel YouTube का फर्स्ट ऐसा यूट्यूब चैनल है जो Indian army और इंडियन एयरफोर्स के सोल्जर्स और ऑफिसर्स के द्वारा सपोर्ट किया जाता है और उनके द्वारा संचालित किया जाता है। जैसे कि आप सभी ने इंट्रो में देख ही लिया होगा, जैसे कि आर्मी ऑफिसर्स, सोल्जर्स और मेडिकल ऑफिसर्स का। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं और आप Indian army को सपोर्ट करते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने का ये फायदा होगा कि जैसे ही हम कोई मेडिकल के रिगार्डिंग वीडियोस अपलोड करेंगे, फिजिकल के रिगार्डिंग वीडियोस अपलोड करेंगे या फिर आपके भर्ती के रिगार्डिंग हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो डायरेक्टली आपके पास वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोल्जर inventory management के बारे में। इसकी कुछ बेसिक सी जानकारी जानने वाले हैं। अगर आप इससे भर्ती देखना चाहते हैं तो क्या क्वालिफिकेशंस होगी उन सभी के बारे में हम जानते हैं। और आने वाली जो हमारे वीडियोस होंगे उसमें आपके इसको वर्क के बारे में बताएंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताएंगे, भर्ती में कितनी वैकेंसीज होती है इसकी उसके बारे में बताएंगे। मीन जो भी बेसिक सी जानकारी आपको पता होनी चाहिए अगर आप भर्ती देखना चाहते हैं तो उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जान लेंगे। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप हमें कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद नहीं आ रहे तो भी आप जरूर कमेंट करें और हमें बताएं कि हम ये गलती कर रहे हैं, जो भी गलती कर रहे हैं आप हमें समझा दें। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे जो एज है 17.5 से लेकर 23 वर्ष के बीच में आप सभी की एज होनी चाहिए। 17.5 से 23 वर्ष के बीच में सभी के लिए सेम ही एज है, किसी भी कास्ट का रिजर्वेशन यहाँ पे नहीं है। तो आपकी हाइट के बारे में आप बताएं, हाइट आपकी 162 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। 162 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी ही चाहिए। और वेट की बात करें तो 50 kg wait आपका होना चाहिए। चेस्ट की बात करें तो 77 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए बिना फुलाए। अगर आप फुला के जो आपका चेस्ट है प्लस आपको 5 सेंटीमीटर आपको चेस्ट फुलाना होता है। क्वालिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे तीनों ही स्ट्रीम के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि कॉमर्स, आर्ट्स और साइंस के सभी लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 12th पास आप सभी को होना है। 12th पास होने के साथ साथ आप सभी के पास 60% मार्क्स होने ही चाहिए। मीन्स 12th में आपको 60% स्कोर करना ही होगा और 50% मार्क्स सभी सब्जेक्ट्स में होने चाहिए। मीन जितने भी आपके सब्जेक्ट्स होते हैं उनमें सभी में 50% मार्क्स होने चाहिए। और आपके पास इंग्लिश और मैथ सब्जेक्ट्स होना ही चाहिए कंपलसरी। इंग्लिश और मैथ सब्जेक्ट्स कंपलसरी होना ही चाहिए। दोस्तों ये थी कुछ इसकी बेसिक सी जानकारी जो आपको भर्ती होने के लिए मदद करेगी। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करें। जो आने वाले जो हमारे वीडियोस होंगे, work, cut off, final merit, result, सब कुछ जो इसका बेसिक सी जो जानकारी आपको चाहिए वो हम आने वाले वीडियोस में अपलोड कर देंगे। Thanks for watching our video. जय हिंद, जय भारत।